Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम एक्सप्लेन करेंगे Theory of Love का थर्ड एपिसोड। प्लीज़ इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक पूरा देखें ताकि आपसे कुछ भी मिस ना हो। तो चलिए बिना देर किए आज के एपिसोड को शुरू करते हैं। तो एपिसोड थ्री की शुरुआत होती है जहां चारों फ्रेंड को खाई के घर पे दिखाया जाता है। वो सभी मिलकर बून को लास्ट नाइट वाली लेडी का नाम लेकर टीज कर रहे होते हैं। इसके बाद बून और टू खाई को कहते हैं कि उसे हाउस होल्ड की चीज़ें खरीदनी चाहिए क्योंकि यहाँ अब दो लोग रह रहे हैं और घर पे प्लेट्स और ग्लास तक अवेलेबल नहीं है। इसके बाद सीन चेंज होकर शॉपिंग कॉम्प्लेक्स का दिखाया जाता है जहां थर्ड और खाई मिलकर शॉपिंग कर रहे होते हैं। थर्ड खाई को बोलता है कि उसे सिर्फ बून और टू के कहने पे शॉपिंग पे आने की कोई जरूरत नहीं। तो खाई उसे बोलता है कि वो दोनों अब साथ रहते हैं तो उसे चीजें लेने में उसकी मदद करनी होगी। इसके बाद दोनों मिलकर बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं और साथ में बहुत सारी शॉपिंग भी करते हैं। खाई थर्ड को बोलता है कि उसे ऐसा करना बहुत पसंद है। ये 500 डेज इन समर मूवी की तरह है जहाँ दो मेन कैरेक्टर्स शॉपिंग पे जाते हैं। ये काफ़ी रोमांटिक है। इसके बाद दोनों मिलकर कॉफ़ी मग की शॉपिंग करते हैं जिसपे कैमरा रील्स और माइक प्रिंट होते हैं। इसके बाद सीन चेंज होकर खाई के घर का दिखाया जाता है जहां टू बैठा होता है और थर्ड कुकिंग कर रहा होता है। टू मैचिंग कॉफी मग्स को देखकर बोलता है कि वो दोनों अब मैरिड कपल जैसे हो रहे हैं। बोलता है कि नहीं, वो तो सिर्फ रूममेट्स। टू उसे बोलता है कि वो खाई के लिए कुकिंग तक कर रहा है, या तो वो हस्बैंड है या फिर वाइफ, ये तो पक्का है। ये कहकर वो उसे बहुत टीज करने लगता है। थर्ड उस वक्त काफ़ी खुश होता है और टू के जाने के बाद खाई आता है और उसके साथ वही लड़की होती है जिसने उसे गिफ्ट दिया था। वो थर्ड को बोलता है कि आज उनके साथ डिनर करेगी और उसने उसे डिनर पे इनवाइट किया है। वो दोनों बातें कर रहे होते हैं जिसे देखकर थर्ड अपसेट हो जाता है। इसके बाद वो खाई को बोलता है तो कहा था कि वो रिलेशनशिप से बोर हो चुका है। खाई बोलता है कि वो तो बस टू की बातों को फॉलो कर रहा है, अपने आसपास ही अच्छे इंसान को ढूंढने वाली बात। और ये लड़की उस डिस्क्रिप्शन में बिल्कुल फिट बैठती है। थर्ड मन में सोचता है कि ये सारी बातें तो टू ने उसके लिए कही थी। वो सभी साथ में डिनर कर रहे होते हैं और डिनर के बाद थर्ड डिशेस ले जा रहा होता है तो वो लड़की उसके हाथों से डिशेस लेने लगती है। ऐसे करते हुए उसके हाथों से वो कॉफ़ी मग नीचे गिरकर टूट जाता है। खाई उस लड़की से पूछता है कि कहीं उसे चोट तो नहीं लगी। थर्ड मन में सोचता है कि उसे उस लड़की की चिंता करने से पहले उस मग के बारे में सोचना चाहिए था। इसके बाद खाई उसे कहीं और जाने के लिए कहता है बिकॉज वो उस लड़की से अकेले में बातें करना चाहता है। थर्ड कहता है कि उसे पता है कि वो बातें नहीं करने वाला। खाई उसे कुछ पैसे देता है और कहता है कि उसे बाद में टेक्स्ट करेगा। वो कहता है कि उसे ज़्यादा टाइम भी लग सकता है, शायद पूरी रात भी लग सकती है। थर्ड मन में सोचता है कि उसे खाई के अपार्टमेंट में आकर नहीं रहना चाहिए था। आगे सीन नाइट क्लब का दिखाया जाता है जहां थर्ड जाता है और टू वहां पर बैठा होता है। टू उसे देखकर बहुत एक्साइटेड हो जाता है। वो उसे कहता है कि वो बहुत लोनली फील कर रहा था और उसके पास यहाँ उससे मिलने चला आया। थर्ड उसे बताता है कि खाई आज रात बिजी है। उनकी बातें खत्म भी नहीं होती और इसी बीच एक लड़की आ जाती है और वो टू से बातें करने लगती है।
इसके बाद थर्ड बून को कॉल करता है, बट वो भी वहाँ एक लड़की के साथ आया हुआ होता है। उसे वहाँ देखकर भी वो उसे कुछ नहीं बताता। इसके बाद थर्ड वहाँ से चला जाता है। इसके बाद वो अपने लिए रास्ते से खाने की कुछ चीज़ें खरीदता है। काफ़ी रात हो जाती है तो वो खाई के पास कॉल करता है, पर खाई उसका कॉल पिक नहीं करता। रात के तीन बज चुके होते हैं, पर इसके बाद भी खाई का उसके पास कोई भी कॉल नहीं आता है और यहाँ तक कि खाई उसका कॉल तक भी पिक नहीं करता है। इसके बाद सुबह का सीन दिखाया जाता है। सुबह बिल्डिंग के बाहर खाई उस लड़की को कैब में छोड़ने आता है और तभी वहाँ पे थर्ड भी आ जाता है। खाई थर्ड को बोलता है कि वो उसे कॉल करने ही वाला था। इसके बाद दोनों रूम में जाते हैं और थर्ड कहता है कि उसकी मॉर्निंग की क्लास है। इसके बाद सीन चेंज होकर कॉलेज का दिखाया जाता है, जहां फोटोग्राफी से रिलेटेड लेक्चर हो रही थी। इसके बाद सर अपने साथ एक लड़की को लेकर आते हैं। आज उन सबको इसकी फोटोग्राफी लेनी है, बट अपनी फीलिंग्स के साथ। टू उस लड़की को देखकर बहुत शांत हो जाता है। बोन उससे पूछता है कि क्या वो उस लड़की को जानता है। टू बताता है कि हाँ, वो उसकी हाई स्कूल की फ्रेंड है। इसके बाद सभी उस लड़की की पिक्चर्स लेते हैं। लंच का टाइम हो जाता है और सभी वहाँ से चले जाते हैं, बट टू नहीं जाता और वो वहाँ पे बैठा अपने लैपटॉप पे पिक्चर्स देख रहा होता है। इसके बाद वो लड़की वहाँ आती है और उससे बातें करने लगती है। वो कहती है कि वो उसे आज की पिक्चर्स दिखाए। इसके बाद थर्ड को कॉलेज की बिल्डिंग से निकलता हुआ दिखाया जाता है, जहाँ वही लड़की होती है जिसने उसे गिफ्ट दिया था। वो उसका वहाँ इंतजार कर रही होती है। वो उससे आकर पूछती है कि खाई कहाँ है। वो बोलता है उसे नहीं पता, वो चाहे तो उसे कॉल कर ले। वो लड़की कहती है कि उसने उसे कॉल किया और टेक्स्ट भी किया, बट उसने कोई रिस्पॉन्स नहीं किया। इसके बाद वो थर्ड के हाथों से ज़बरदस्ती उसका फ़ोन लेने लगती है। थर्ड नाराज़ हो जाता है और उसे कहता है कि उसकी प्रॉब्लम उस, उसकी प्रॉब्लम खाई से है, तो ये प्रॉब्लम जाकर वो उसके साथ सॉल्व करे और उसे अकेला छोड़ दे। इसके बाद वो रूम में आता है जहाँ खाई पहले से बैठा होता है। थर्ड उसे बोलता है कि वो अपनी गर्लफ्रेंड को संभाले। वो आज उससे मिला था और वो उसके बारे में पूछ रही थी। खाई उसकी बातों को इग्नोर करने लगता है। उसके बाद खाई उसे बोलता है कि वो उस लड़की को अवॉइड कर रहा है क्योंकि उसने सोचा था कि वो उसकी गुड चॉइस है, बट वो बस इतना जानता है कि वो सबसे खराब है। वो थर्ड को भी उससे दूर रहने को कहता है। खाई उसे कहता है कि वो आजकल अवेलेबल नहीं है। इसके बाद एक और न्यू गर्ल वहाँ आ जाती है। वो बोलता है कि वो अपने पुराने सेल्फ में वापस जा चुका है बिना किसी हेडेक के। इसके बाद वो थर्ड को डिनर बनाने को कहता है। ये सारी बातें सुनकर थर्ड काफी शांत हो जाता है। आगे सीन चेंज होकर बुन की कॉफी शॉप का दिखाया जाता है, जहां वो उसी लेडी का वेट कर रहा होता है, बट वो लेडी नहीं आती। इसके बाद सीन चेंज होकर वापस खाई के घर का दिखाया जाता है। थर्ड मिडनाइट में उठता है और धीरे धीरे खाई की रूम की तरफ जाता है, जहाँ से खाई की और उस लड़की की आवाज़ें आ रही होती है। वो मन में सोचता है कि वो हमेशा सोचता था कि खाई से प्यार करना एक पागलपन है, बट ये उससे भी ज़्यादा पागलपन वाली चीज़ है जो वो अभी करने जा रहा है और उसे पता है कि क्या होने वाला है, पर वो फिर भी ये सब देखना चाहता है। वो खाई के रूम के गेट को खोलकर उन दोनों को देखता है, जहां वो दोनों रोमांस कर रहे होते हैं। इसके बाद वो अपने रूम के पास जाता है और वहां जाकर रोने लगता है। वो बहुत रोता है।
इसके बाद सीन चेंज होकर टू के रूम का दिखाया जाता है, जहां वो कल वाली सारी पिक्चर्स को देख रहा होता है। इसके बाद स्टोरी पास्ट की दिखाई जाती है, जहां टू उसी लड़की को प्रपोज करने वाला होता है, बट वहां उससे पहले कोई आकर उसे प्रपोज कर देता है। अब स्टोरी वापस से प्रेजेंट में आती है। थर्ड उससे मिलने आता है। वो उसे कहता है कि वो खाई के अपार्टमेंट से मूव आउट करना चाहता है। वो कहता है कि उसे लगता था कि वो उसके साथ रहेगा तो वो बहुत खुश होगा, और ऐसा पहले हुआ भी था, वो ऐसा फील करता भी था। बट जब से वहाँ पे न्यू न्यू लड़कियाँ आने लगी है और वो दोनों साथ में कोजी होने लगते हैं, ये सब देखना उसके लिए बहुत ज़्यादा हर्टिंग है। और वो कहता है कि उसे पता है कि वो खाई के लिए फ्रेंड से ज़्यादा कभी कुछ नहीं हो सकता, और ये बात वो समझ चुका है। टू उसे कहता है कि वो समझता है कि कैसा लगता है जब आप किसी से सीक्रेटली लाइक करते हैं और वो इंसान ये सब देख नहीं पाता। टू उसे कहता है कि वो चाहे तो उसके साथ आकर रह सकता है जब तक उसे रहने की कोई और जगह नहीं मिल जाती। इसके बाद वो खाई के अपार्टमेंट में वापस आकर अपनी चीज़ें पैक कर रहा होता है और बहुत इमोशनल होने लगता है। इसके बाद खाई उसके रूम के पास आता है और वो उसे कहता है वो आज अपनी गर्लफ्रेंड के पास जा रहा है और आज रात वापस नहीं आएगा। इसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद थर्ड अपार्टमेंट के हर चीज़ों को बहुत इमोशनली देखने लगता है, जैसे कि वो बहुत अटैच हो चुका हो सारी चीज़ों के साथ, और पिछले कुछ दिनों की सारी यादें उसे आने लगती है। साथ में बिताए हुए छोटे छोटे बातों की याद। जब खाई ने उसे बोला था कि उसका यहाँ रहना उसे अच्छा लगता है, और वो पूछता है कि क्यों, बिकॉज उसे एक मेड मिल गई है। वो बोलता है कि नहीं, उसे ऐसा लगता है कि उसे मॉम मिल गई है। वो जब से यहाँ पर रहने लगा है सब कुछ बेटर हो गया है। और वो उसे कहता है कि वो कुछ टाइम और यहाँ पर रहे, और ये सारी बातें उसके कानों में गूंजने लगती है। सीन अगेन प्रेजेंट का दिखाते हैं। वहाँ डोर पे कोई नॉक कर रहा होता है। पर जाकर चेक करता है, वहाँ वही लड़की खड़ी होती है जिसने उसे गिफ्ट दिया था। वो ज़बरदस्ती रूम में चली आती है और खाई को ढूंढने लगती है। थर्ड उसे कहता है कि खाई नहीं है, पर वो मानती नहीं और खाई को ढूंढने लगती है कि तभी वहाँ पे खाई आ जाता है और वो उस लड़की को बोलता है कि उसने उसे मना किया था कि वो उसके फ्रेंड को परेशान ना करे, और आज उसने सारी लिमिट्स क्रॉस कर दी है। वो लड़की उससे पूछती है कि क्या वो अपने फ्रेंड की उससे ज़्यादा केयर करता है, तो वो कहता है हाँ बिल्कुल, और वो उसके फ्रेंड को परेशान नहीं कर सकती। ये कहकर वो उस लड़की को वहाँ से जाने के लिए कहता है। उस लड़की के जाने के बाद वो थर्ड से पूछता है कि वो ठीक तो है। आगे सीन चेंज होकर वो उनकी कॉफ़ी शॉप का दिखाया जाता है, जहां वो उस लेडी का वेट कर रहा होता है। उस लड़की का इंतजार करते हुए वो बहुत सारी कॉफ़ीज पी लेता है। इसके बाद वो वॉशरूम जाता है। उसके वापस आने के बाद उसे पता चलता है कि वो लेडी आई थी और वो मूवीज़ की डीवीडी वापस कर कर गई है। इसके बाद सीन चेंज होकर नाइट क्लब का दिखाया जाता है, जहां थर्ड बैठा होता है कि तभी वहां पे खाई भी आ जाता है। वो उसके लिए एक पैकेट लेकर आता है। जब थर्ड उस पैकेट को चेक करता है तो उसमें वही कॉफ़ी मग होती है।
खाई कहता है कि उसने इसे जोड़ दिया है, ये सेम तो नहीं है बट यूजेबल है। थर्ड बहुत खुश हो जाता है और उसे थैंक यू कहता है और वो खाई को कहता है कि वो जब से उसके साथ आकर रहने लगा है तब से वो उसे बहुत परेशान करने लगा है। खाई उसे कहता है कि उसे याद नहीं कि उसने मॉर्निंग में उस लड़की को क्या कहा था। वो कहता है कि गर्ल्स के साथ वो अपनी बॉडी यूज़ करता है बट उसके साथ वो अपना हार्ट यूज़ करता है और ये वो कंपेयर नहीं कर सकता। वो थर्ड को कहता है कि वो अब से किसी को भी घर पर नहीं लेकर आएगा बिकॉज वो नहीं चाहता जो आज हुआ वो दोबारा हो। इसके बाद चारों फ्रेंड्स को एक साथ ड्रिंक करते हुए दिखाया जाता है। खाई बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लेता है और वो वहीं सो जाता है। थर्ड कहता है कि उसे घर वापस लेकर जाएगा। टू उसे याद दिलाता है कि उसे आज आकर उसके साथ रहना है। इसके बाद वो खाई को घर लेकर वापस आता है और उसे उसके रूम में ले जाकर लिटा देता है। इसके बाद सुबह खाई नींद से जागता है और थर्ड को ढूंढने लगता है। वो थर्ड को घर में चारों तरफ ढूंढता है पर थर्ड उसे कहीं नहीं मिलता। इसके बाद थर्ड बाहर से आता है। वो उससे पूछता है कि वो कहाँ गया था, तो वो उसे बताता है कि वो उसके लिए खाने की चीज़ें लेने बाहर गया था। थर्ड मन में बोलता है कि उसे पता नहीं कि उसने खाई के घर रहकर सही किया या नहीं, और उसे ये भी पता है कि ये सारी चीज़ें दोबारा होंगी, वो फिर से ये सारी चीज़ें करेगा और वो फिर से हर्ट होगा, बट इसके बावजूद वो सारी रिस्क लेना चाहता है। इसके बाद सीन लास्ट नाइट का दिखाया जाता है जब थर्ड उसे उसके रूम में लेकर आया था। तब खाई नींद में उसका नाम लेकर बोलता है कि वो उसके साथ रहे। वो गर्ल्स के साथ अपनी बॉडी यूज़ करता है और उसके साथ अपना हार्ट, तो यही रीज़न है कि वो नहीं जा सका। इसके बाद दोनों साथ में खुशी-खुशी ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं और एपिसोड 3 यहीं ख़त्म हो जाता है। तो ये थी Theory of Love के थर्ड एपिसोड की कहानी। फ्रेंड्स, आपको आज की वीडियो कैसी लगी ये हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आने वाली सारी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहे। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिए।